Hello students, myself Gaurishankar, team physics CLC Sikar. आज हम लोग बेटा ये जो आपका डीटीएस सीरीज चल रहा है, डीटीएस सीरीज का टेस्ट नंबर 43 का डिस्कशन करने वाले हैं और इसमें टॉपिक है आपका wave optics, semiconductors and electronics. तो सभी लोग आप देखिए पहला क्वेश्चन को। पहला क्वेश्चन कह रहा है, if the amplitude ratio of the two sources producing interference is three ratio five, then the ratio of the intensities at maximum and minimum is। ठीक है, यहां पर आपको मैक्सिमम और मिनिमम की वैल्यू निकालनी है। तो देखो, maxima I maximum upon I minimum is equal to A one plus A two upon A one minus A two, ये होल स्क्वायर होता है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, थ्री प्लस फाइव, और यहाँ पर हो जाएगा three minus five whole square, कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा sixteen by one. Answer first हो जाएगा। इसका अगले में आते हैं हम लोग। नेक्स्ट करा है, which of the following, which of the following gates will have an output of one. यहां पर क्या कह रहा है कि कौन से गेट का आउटपुट वन होगा। देखो, अगर हम पहले वाले की बात करें, अगर हम पहले वाले की बात करें तो ये हमारे पास क्या आएगा, यहां पर ये हमारे पास इतना क्या बना हुआ है, ये बना हुआ है आपका एंड गेट। तो जीरो इंटू वन जीरो आएगा और फिर आगे नॉट लगा, मतलब ये नैंड गेट है। कौन सा गेट है, नैंड गेट है। तो नैंड गेट है और इसका आउटपुट क्या आएगा, वन आएगा। तो आंसर हो जाएगा फर्स्ट। उसके बाद हम लोग आते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहां पर कह रहा है two sources of same intensity interfere at a point and produces resultant I. Two sources of same intensity at a point produced intense resultant I, when one of the source is removed then the intensity at the point will be. ठीक है, अगर एक स्रोत हटा दें तो वहां पर तीव्रता क्या होगी। आपको मालूम है कि जो मैक्सिमम इंटेंसिटी के लिए जो फार्मूला होता है वो क्या होता है, I is equal to four I naught cos square five by two. उसके बेसिस पर अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर अगर एक को हटा देंगे तो अब हमारे पास क्या रहेगा, ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास आई है, मतलब क्या हो गया, मैक्सिमम हमारे पास आया फोर आई नॉट बराबर आई, तो आई नॉट बराबर क्या हो गया, आई बाई फोर। मतलब हमारे पास अब क्या रहेगा, अब हमारे पास क्या रहेगा, केवल और केवल एक ही रहेगा, और वो क्या रहेगा, आई बाई फोर। नेक्स्ट पे चलते हैं हम लोग। If the distance between the point source and the screen is doubled then intensity of the light on the screen will becomes. अब इसमें क्या करा है कि इंटेंसिटी पर क्या फर्क पड़ेगा अगर पॉइंट सोर्स और स्क्रीन को डबल कर दिया जाए। ओके बेटा, तो देखो I inversely proportional to R square होता है, I inversely proportional to R square. ये क्या किया जा रहा है, ये किया जा रहा है डबल, तो इसका मतलब क्या हो गया, I one upon I two is equal to R two upon R one का होल स्क्वायर। तो I one upon I two, R one R two हमारे पास क्या है, आर टू है, डबल कर दिया गया, मतलब टू आर कर दिया गया, टू आर वन और ये आर वन है, ये होल स्क्वायर किया तो आई टू इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, आई वन बाई फोर आ जाएगा, मीन्स आंसर क्या होगा, वन फोर्थ, आंसर फोर आ जाएगा। Next question number five, if separation between the source and the screen, screen and source is increased by 2%, then what be the effect on their intensity? अगर यहाँ पर डिस्टेंस क्या कर दी जाए, 2% इंक्रीज कर दी जाए तो क्या होगा, आपको मालूम है I inversely proportional to R square होता है, मतलब अगर हमारे पास डिस्टेंस बढ़ेगी तो इंटेंसिटी क्या होगी, घटेगी। तो यहाँ से अगर हम लोग देखें तो D I upon I is equal to क्या होगा, minus of two D R upon R. Negative sign का यहाँ पर क्या सिग्निफिकेंस है, निगेटिव साइन का यहाँ पर यह सिग्निफिकेंस है कि जैसे आर की वैल्यू बढ़ेगी वैसे ही आई की वैल्यू कम होगी। तो यहाँ पर ये दिया हुआ है बेटा, ये दिया हुआ है कितना 2% और ये कितना दे दिया गया टू माइनस टू इंटू टू, मतलब कितना आ जाएगा 4% निगेटिव में आया, मतलब क्या हो जाएगा, ये डिक्रीज करेगा। तो ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर 5 हो गया। <coughs> आगे चलते हैं बेटा। <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा है, two waves are represented by the equations y1 is equal to a1 sin omega t and y2 is equal to a cos omega t। अब ये कह रहा है द फर्स्ट वेव, अब ये कह रहा है फर्स्ट वेव क्या कह रहा है, leads by the second wave by pi. यहां पर y1 तो हमारे पास है बेटा क्या है, a sin omega t, और y2 अपने पास क्या है, ये है a cos omega t। अब अगर हम लोग y2 को देखें, फर्स्ट वेव को देखना, फर्स्ट वेव देखना है किसके रिस्पेक्ट में, सेकंड के रिस्पेक्ट में, तो a इसको हम लोग लिख सकते हैं sine omega t plus pi by two. तो ये वाली क्या कर रही, ये लीड कर रही है, सेकंड वाली वेव लीड कर रही, मतलब फर्स्ट वाली वेव क्या करेगी, lag behind by the phase angle pi by two. तो इसका आंसर आपका फोर्थ हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन में, what is the path difference of the destructive interference. बेटा सभी को मालूम है डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस कब होता है, जब टू एन प्लस वन या two n minus one lambda by two के ऑर्डर में आता है। तो यहां पर क्या हो गया, path difference two n plus one lambda by two, तो आंसर हो जाएगा इसका fourth. Next question number eight, if the interference pattern have maximum and minimum intensity thirty six ratio one, then what will be the ratio of their amplitudes. अब यहां पर कह रहा है मैक्सिमम और मिनिमम का इंटेंसिटी कह रहा है thirty six is to one है। तो देखो हमारे पास क्या आ जाएगा, A one upon A two is equal to root of I maximum plus root of I minimum upon root of I maximum minus root of I minimum. ये हमारे पास फार्मूला होता है, यहां से आपने लगा दिया। कितना हो गया बेटा, A one by A two, A one by A two कितना हो गया, ये है थर्टी सिक्स का स्क्वायर रूट करेंगे आ जाएगा सिक्स, और यहाँ पर वन का स्क्वायर रूट करेंगे वन आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ पर आ जाएगा सिक्स माइनस वन, तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा seven by five, means answer बनेगा four. Question number nine, the correct relation between the between two current gain alpha and beta. Alpha और बीटा में सही संबंध आपको कैलकुलेट करना है। बीटा is equal to क्या होता है, alpha upon one minus alpha होता है। थोड़ा क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो beta minus alpha beta is equal to आ गया अल्फा, इसको इधर ले जाओ तो beta is equal to alpha plus alpha beta. Alpha common ले लो तो beta is equal to alpha आपने कॉमन ले लिया, वन प्लस बीटा आ गया, तो हमारे पास अल्फा क्या आ जाएगा, alpha will be equal to, यहां से देखिए अल्फा क्या आ जाएगा, beta upon one plus beta. तो ये आपका कौन सा ऑप्शन बना इसमें, option number one, option one will be correct. Next देखो बेटा, यहां पर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। Next, the maximum intensity of fringes in Young's experiment is I. If one of the slit is closed, then the intensity at the place at that place becomes I zero. Which of the following which of the following relation is true? अब इसमें क्या कह रहा है कि मैक्सिमम इंटेंसिटी क्या है, आई है, और अब अगर उसको एक को अगर क्लोज कर दें तो क्या हो जाता है, आई जीरो हो जाता है। अब हमें बताना है कि इसमें कौन सा आएगा। अब यहां पर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास ये करा है question number 10, the maximum intensity of the fringes in Young's experiment is I. If one of the slit is closed then intensity at that place becomes I zero. तो यहां पर जो हमारे पास आया, तो आपको अभी इसी टाइप का एक क्वेश्चन पीछे हमने रिवर्स करके बताया था, पिछले क्वेश्चन में आया था। तो यहां पर आपके पास क्या आ जाएगा, I is equal to होता है ना formula, I is equal to four I naught cos square five by two. अगर ये मैक्सिमम हो जाए, 1 हो गया, तो यहाँ पर वैल्यू क्या आ जाएगी, आई की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी, फोर आई not. Next देखो, in common base amplifier the phase difference between the input and output. In common base amplifier the phase difference between the input and output, बेटा याद रखना है, डायरेक्ट सीधा सीधा क्या होता है, कोई भी फेज डिफरेंस नहीं होता, मतलब जीरो फेज डिफरेंस होता है। Next, in Young's double slit experiment with the slit separation D and monochromatic light of wavelength lambda is used, then the angular separation of the fringes. Angular separation of the fringes क्या होता है, ये lambda by D होता है, फार्मूला डायरेक्ट लगा देंगे। Question number 13, in Young's double slit experiment a minimum is obtained when the phase difference of the superimposing wave, superimposing wave के लिए हमारे पास क्या होना चाहिए, यहां पर ये आएगा हमारे पास two N minus one lambda by two होता था। हाँ बेटा क्वेश्चन नंबर 13 को देखो, question number 13, in Young's double slit experiment a minimum is obtained when the phase difference of the superimposing wave. Phase difference हमें निकालना है, तो फेज डिफरेंस क्या हो गया, सीधा मिनिमम के लिए, यहां पर देखो मिनिमम के लिए है, तो मिनिमम के लिए क्या हो गया बेटा, two N minus one pi, ठीक है, तो ये आंसर नंबर 2 करेक्ट होगा। नेक्स्ट आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 14 में। 14 में देखिए, in Young's double slit experiment when the wavelength used is 6000 angstrom and the screen is at 40 centimeter from the slit, the fringes are 0.012 centimeter wide. तो देखो ये हमारे पास क्या दिया हुआ है, ये दिया हुआ है बेटा लेमडा, ये क्या दिया है लेमडा, ये क्या दिया है फ्रिंज विड्थ डब्ल्यू मान लिया, और ये स्क्रीन तक की डिस्टेंस है। क्या है? स्क्रीन तक की डिस्टेंस है, मतलब कैपिटल डी है। W is equal to क्या होता है बेटा? W is equal होता है डी लेमडा अपॉन डी। आपको डी निकालना था तो D lambda upon W। D कितना है? डी हमारे पास 40। डी कितना बेटा? 40। लेमडा कितना? 40 सेंटीमीटर था, तो 40 into ten raise power minus two किया। लेमडा कितना है? 6000 एंगस्ट्रॉम है, तो 6000 into ten raise power minus ten कर दिया, राइट। अपॉन डब्ल्यू कितना है? डब्ल्यू है 0.012 into ten raise power minus two. इससे ये गया, ठीक है। यहां पर क्या हो गया? 1 2 3, इसको हटाए, ये आ गया टेन रेस पावर माइनस सेवन। अब यहां से ये किया, ये डेसिमल हटा दिया, तो यहां पर आ गया टेन पावर थ्री आ गया। अब 6 से इसको काटा 2, अब 2 से इसको किया, कितना आ गया? 20, ठीक है। अब 3 और 1 हो गया 4, तो ये हमारे पास आ गया 2 into two into ten raise power minus four गया तो 3 आ गया हमारे पास मीटर, तो 0.2 सेंटीमीटर कितना आ गया बेटा? 0.2 सेंटीमीटर। आंसर क्या आ गया? 4। नेक्स्ट देखो, in Young's double slit experiment if the width of the fourth fringe, width of the fourth fringe is, uh, 2 into 10 raised power minus 2 centimeter, then the width for the for the sixth bright fringe. तो यहां पर क्या कह रहा है कि अगर फोर्थ के लिए हमारे पास फ्रिंज विड्थ ये है तो सिक्स्थ के लिए क्या होगा? आपको मालूम है कि फ्रिंज विड्थ में कोई भी चेंज नहीं होता, तो जितना पहले होगा उतना ही रहेगा। फ्रिंज विड्थ में कोई भी चेंज नहीं होता, चाहे वो फर्स्ट हो या सेकंड हो, थर्ड हो, फिफ्थ हो, कोई भी हो, ठीक है। Fringe width remains same. Next देखिए क्वेश्चन नंबर 70। नेक्स्ट देखो, in Young's double slit experiment the intensity at a point on the screen where the path difference lambda is k। जब पाथ डिफरेंस लेमडा है तो वहां पर k है। The intensity at a point when the path difference is lambda by 4, ठीक है। तो पहले जब लेमडा था तो इंटेंसिटी k है, और जब लेमडा बाई 4 हो गया तो इंटेंसिटी क्या होगी? तो देखो सबसे पहले हमें क्या मालूम करना है, फेज डिफरेंस मालूम कर रहे हैं। ये path difference delta phi is equal to 2 pi by lambda into delta x होता है, ठीक है। तो ये फाई वन क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा 2 pi by lambda into delta x क्या हो गया, डेल्टा एक्स हमारे पास हो गया लेमडा, तो ये हमारे पास क्या आ गया, 2 पाई आ गया। ऐसे ही फाई टू निकाल लो, फाई टू हमारे पास क्या हो गया, 2 पाई बाई लेमडा इंटू ये हो गया लेमडा बाई 4, ये हमारे पास कैंसिल हो गया, ये क्या आ गया, पाई बाई 4 आ गया। तो एक हमारे पास आ गया 2 पाई और एक आ गया पाई बाई।
टू, ये आ गया पाई बाई टू। अब आपको मालूम है I is equal to four I naught cos square phi by two, तो I one upon I two, I one upon I two क्या हो जाएगा, cos square phi one upon two upon cos square phi two upon two. I one हमारे पास क्या है, के है, और आई टू आपको निकालना है। यहां पर क्या हो गया, cos square phi one by two, phi one की वैल्यू है two pi, two pi upon two किया तो पाई आ गया, कॉस स्क्वायर पाई की वैल्यू आ गई वन। यहां पर क्या हुआ, ये हो गया पाई बाई टू, ये क्या हो गया बेटा, पाई बाई टू हुआ, और पाई बाई टू का मतलब क्या हो गया नाइन्टी, ये कितना हो गया नाइन्टी, और नाइन्टी के जब हाफ किया तो आ गया फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव का स्क्वायर किया तो आ गया टू, तो क्या आ गया वन बाई टू, तो आई टू is equal to क्या हो गया बेटा, के बाई टू, कितना आ गया, के बाई टू। इसके बाद हम लोग आते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन में। In Young's double slit experiment with sodium vapour lamp of wavelength 589 nanometer and the slit is 0.589 millimeter apart, the half angular width. Half angular width क्या होता है, sin theta is equal to lambda by d होता है। क्या होता है बेटा, sin theta is equal to lambda by d। Lambda कितना है, लेमडा है हमारे पास बेटा 589 नैनोमीटर, मतलब ten raise power minus nine metre. और ये कितना है, ये हमारे पास 0.589 मिलीमीटर, मिलीमीटर मतलब ten raise power minus three metre. तो यहाँ पर तीन और तीन तीन छह कितना हो गया, ten raise power minus three आया, यहां से आ गया वन, तो कितना आ गया, ये साइन थीटा हमारे पास आ गया zero point zero zero one, तो थीटा के इक्वल टू क्या हो गया, साइन इनवर्स 0.001। ये हमारे पास हो गया option number third. Next question, in Young's double slit experiment if D, D and capital D represent the distance between the slit, the distance between the screen from the slit and the wavelength, then what is the bandwidth is inversely proportional to bandwidth. W, W is equal to क्या होता है, ये होता है बेटा D lambda upon D, किसके बराबर होता है, तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल पर कह रहा है, तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल हमारे पास ये जो स्लिट विड्थ होती है, जो स्लिट की सेपरेशन होती है, उसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। Question number 19, in Young's double slit experiment a mica slit, question पढ़िए जरा, a mica slit of thickness T and refractive index mu is introduced in the ray from the first source S1, then how much distance the fringe pattern will displace. आपको सीधा सीधा इसमें याद रखना है कि कितना डिस्प्लेस करेगी, d by D और mu minus one into T.
Option number second correct होगा। नेक्स्ट देखिए, in Young's double slit experiment the separation between the slit and the screen increases. Separation between the slit and the screen, W is equal to क्या होता है? W is equal to आपके पास होता है D lambda upon D. W is equal to होता है आपके पास D lambda upon D. तो यहाँ पर W proportional to क्या आ गया? कैपिटल D आया। तो अगर ये इंक्रीज होगा तो ये भी क्या होगा? इंक्रीज होगा। तो ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा? फर्स्ट आ जाएगा, means increases. Question number 21, in Young's double slit experiment the amplitude of the two sources 3A and A, the ratio of the intensities of the bright and dark fringes. Bright and dark fringes का मतलब क्या हो गया कि आपको आई मैक्सिमम और आई मिनिमम की रेशियो निकालना है, तो कर लेते हैं। यहाँ पर I maximum upon I minimum is equal to, ये आ गया हमारे पास ए, कितना हो गया A one plus A two, मतलब three A plus A upon three A minus A का होल स्क्वायर। कितना आ गया? ये आ गया four A upon two A का होल स्क्वायर। इसको कट किया, ये आ गया टू, मतलब क्या आ जाएगा फोर बाई वन। क्या आ जाएगा? फोर बाई वन। ओके बेटा, ये हो गया ट्वेंटी वन। इसके बाद बात आती है ट्वेंटी टू की। Next, in Young's double slit experiment when the two light wave from third minimum, wave light from third minimum, तो पाथ डिफरेंस कितना होना चाहिए? लेमडा बाई टू में फर्स्ट आता है, फिर थ्री लेमडा बाई टू में सेकंड मिनिमम आता है, फिर फाइव लेमडा बाई टू में क्या आता है? थर्ड आता है। Two n minus one lambda by two कर लो बेटा, two n minus one lambda by two, n is equal to one two three four, two n plus one lambda by two कर लो, एन इज इक्वल टू क्या रखो? वन रखो, तो फर्स्ट मिलेगा, ठीक है। Two n minus one lambda by two, n is equal to one रखोगे तो फर्स्ट मिलेगा, n is equal to two रखोगे तो सेकंड मिलेगा, n is equal to three रखोगे तो थर्ड मिलेगा। ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। नेक्स्ट बात आती है ट्वेंटी फाइव की। The coherent sources the intensity ratio is one ratio two produces the interference pattern, the fringe visibility. यहाँ पर हमारे पास जो इंटेंसिटी का जो रेशियो है वो है वन इज टू फोर, और यहाँ पर अपने को क्या निकालना है? विजिबिलिटी का रेशियो। तो विजिबिलिटी का रेशियो क्या होता है? Root I one I two upon I one plus I two into two, ये होता है विजिबिलिटी का रेशियो। तो क्या आ गया बेटा? Two into one into four upon one plus four, ऐसे कर लें, सीधा सीधा रख दें तो क्या आ जाएगा? टू टू जा फोर, फोर अपॉन फोर अपान फाइव कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट एट। कितना आ जाएगा बेटा, जीरो पॉइंट एट। आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड। नेक्स्ट आते हैं बेटा ट्वेंटी फोर में। In Young's double slit experiment the separation between the two slit is doubled. To keep the same spacing the fringes, the distance d of the <clears throat> screen should be made. अब separation between the two slit is doubled, तो हमारे पास जो W is equal to क्या होता है, D lambda upon D होता है, D lambda upon D होता है। ये हमें सेम रखना है, ये सेम रखना है, इसका मतलब क्या हो गया, D proportional to D हो गया, D proportional to D हो गया, मतलब क्या हो गया, D one by D two is equal to D one by D two. D one हमारे पास क्या था बेटा, डी वन कैपिटल डी है, डी टू आपको निकालना है, डी टू क्या करना है आपको कैलकुलेट करना है। डी वन हमारे पास है डी और डी टू क्या हो गया बेटा, टू डी, ये कैंसिल कर दिया तो डी टू हमारे पास क्या आ जाएगा, ये डबल कह रहा है तो डी टू is equal to क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारे पास टू डी के इक्वल। ठीक है, नेक्स्ट बेटा twenty five, in Young's double slit experiment the distance between the two slit is made half, then fringe width. तो यहां पर क्या कह रहा है, W is equal to D lambda upon D होता है। यहां से देखिए W इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू क्या हो गया, D। अगर ये हाफ हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा। ये अगर हाफ हुआ तो ये क्या हो गया, डबल हो जाएगा। ये बात आपको सीधा सीधा आप कर सकते हो। ठीक है, तो अब आ गया है next question number 26। In Young's double slit experiment, the wavelength of the light is used is doubled. The wavelength of the light is used is doubled and the distance between the two slit is half, then the resultant fringe width becomes. अब यहां पर क्या कह रहा है आपको, W is equal to D lambda upon D लगाना है। ठीक, अब क्या हो गया, W1 upon W2 is equal to है आपके पास D1 upon D2 into lambda 1 upon lambda 2 into D2 upon D1, right. तो W1 हमारे पास मान लो W है तो W upon W2 हो गया। कैपिटल D1 क्या है, the distance between the two slit is half, ठीक है, the wavelength of the light is used is doubled, wavelength of the light used is doubled. पहले लैम्डा वन था, अब क्या हो गया, टू लैम्डा वन हो गया, into separation between the two slit is half, मतलब पहले हमारे पास D1 था, अब D2 क्या हो गया, ये हो गया बेटा D1 by two हो गया, और इसका कुछ नहीं दे रहा, मतलब ये चेंज नहीं हुआ, मतलब ये D1 और D2 दोनों सेम था। ठीक है, ये हमारे पास सेम है, ये कैंसिल, ये कैंसिल, ये कैंसिल, तो ये क्या आ जाएगा, टू टू जा फोर आ जाएगा, मीन्स क्या हो जाएगा, the width becomes four times, the width becomes four times.
Next question number 27, in Young's double slit experiment the fringe width is beta, the entire arrangement is placed inside the liquid having refractive index n। तो बेटा क्या हो जाएगा, क्योंकि W इनवर्सली, जब W प्रोपोर्शनल टू लेमडा होता है और हमारे पास लिक्विड के अंदर लेमडा की वैल्यू क्या होती है, कम हो जाती है, वन अपॉन एन टाइम्स कम हो जाएगा, क्योंकि वन अपॉन एन क्या है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, तो यहाँ पर उसी के हिसाब से यहाँ पर क्या आ जाएगा, बीटा बाई एन आ जाएगा, आंसर नंबर थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट आओ जाओ, in if the separation between the Young's double slit experiment is reduced to one third, the fringe width becomes n time. The fringe width becomes n time. Then what be the value of n? Then what be the value of n? तो कितना आ जाएगा बेटा, यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये वन थर्ड है तो W inversely proportional to D है, ये हमारे पास वन थर्ड हो गया तो स्वाभाविक सी बात है ये क्या हो गया, ये थ्री टाइम्स हो गया। क्यों? क्योंकि W one upon W two is equal to D two by D one करेंगे तो W upon W two is equal to D two हमारे पास क्या हो गया, डी बाई टू, और डी वन हमारे पास डी है, डी बाई थ्री किया, कितना किया, वन थर्ड कर दिया। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, W two is equal to कितना आ जाएगा बेटा, ये आ जाएगा हमारे पास थ्री डब्ल्यू, मतलब थ्री टाइम्स बढ़ जाएगा। ये हमारे पास हो गया कितना। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये for a parallel beam of monochromatic light of wavelength lambda, the diffraction is produced by a single slit whose width is a is of the wavelength of the light. If these the distance between the screen from the slit, then the width of the central maxima. ये क्या होता है, two D lambda by A. क्या होता है, two D lambda by A. तो यहाँ पर, यहाँ पर देखो लेमडा लिखा है, जबकि होना क्या चाहिए था, जल्दबाजी में यहाँ पर लोग ऐसे गलती कर देते हैं, जल्दबाजी में यहाँ पर ऐसे लिख देते हैं two D lambda by A होता है, तो यहाँ पर क्या हो गया आंसर, आंसर ही हो जाएगा fourth. Question number next, condition of the diffraction, condition of the diffraction A by lambda is equal to one, बस खत्म हो गया, सीधा सीधा करना है आपको, कुछ करने की जरूरत ही नहीं, ऐसे आएगा direct question. The diffraction effect can not be observed in, यहां पर the diffraction effect can be observed in, किसमें किसमें होता है, ये हमारे पास दोनों में हो सकता है, ध्वनि तरंगों में भी हो सकता है और प्रकाश तरंगों में हो सकता है, मतलब हमारे पास ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा, फोर्थ आ जाएगा। नेक्स्ट 32, The angular width of the central maxima of the diffraction pattern is of width A experiment lambda, uh, with lambda the wavelength of the light. Lambda हमारे पास क्या है, वेवलेंथ ऑफ द लाइट है, और हमारे पास क्या निकालना है, ये कैलकुलेट करना है। तो कितना आ गया बेटा, 2 लेमडा बाई ए, क्या आ जाएगा, 2 lambda by A, answer third will be correct. Question number 33। अब देखो ये हमारे पास क्या कर रहा है, at absolute zero silicon act as, तो at T is equal to zero पर मतलब एब्सोल्यूट जीरो हो गया, ठीक है, एब्सोल्यूट जीरो मतलब क्या करेगा काम, it will behave as an insulator. Next, the polarizing angle of the glass is 57, a ray of light which is incident at the angle and the angle of refraction, ठीक है। तो पोलराइजिंग एंगल क्या होता है, इसके लिए IP plus R is equal to 90 होता है। आईपी हमारे पास बेटा 57 और ये plus R is equal to 90, तो आर इज इक्वल टू कितना हो गया, 90 माइनस 57, और 90 माइनस 57 किया तो 333 आ जाएगा। ये आंसर नंबर 1 करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं बेटा 34 पर। A polaroid is placed at 45 degree to the incoming light of the intensity I naught. Now the intensity passing through the polaroid after the polarization. तो ये आपको सभी को मालूम है कि एक बार, एक बार पोलराइड से निकलने के बाद जो इंटेंसिटी बचती है वो क्या हो जाती है, that will be becomes I naught by 2। तो ये आंसर सीधा कर दिया आपने tick. Question number 2 35 complete. Next ये वाला यहां पर कह रहा है कि two polarites are placed in the path of the unpolarized beam of intensity I naught such that no light is emitted from the second polaroid. If the third polaroid whose polarization axis makes angle theta with the polarization axis of the first is placed between the polaroid, then the intensity of the light emerging from the last polaroid. ठीक है, यहाँ पर देखो कैसा केस कैसा बन रहा। यहाँ पर हमारे पास एक ऐसा बनाया, एक ऐसा बनाया, ये हमारे पास कोई एक ये पोलराइड है और बेटा एक, एक पोलराइड हमने ऐसा लिया, एक पोलराइड हमने ऐसा लिया। अभी यहां से क्या होगा, अब यहां पर क्या बनी बात कि यहां पर तो लाइट आ रही लेकिन यहां पर नहीं निकलेगी। अब यहां से हमारे पास जो दे रहे हैं, मान लो ये हमारे पास आई नॉट आ रहा था, यहां पर तो आई नॉट आ गया, ये I one is equal to यहां पर क्या हो गया, आई नॉट आ गया। अब यहां पर क्या कह रहा है कि इन दोनों के बीच में, इन दोनों के बीच में हमने एक ये पोलाइट लगाया ऐसे ऐसे, और ये हमारे पास उसकी एक्सिस है, ये हमारे पास एंगल क्या है, थीटा है। तो यहां पर क्या आ जाएगा, ये हमारे पास आया था I naught by two, I one is equal to यहां से क्या आया था, ये हमारे पास आया था आई नॉट बाई टू। तो इस जगह पर जो बना, अब यहां पर ये एंगल हमारे पास क्या है, अब यहां के लिए हमारे पास ये एंगल क्या आ जाएगा, आप ध्यान से देखिए, हमारे पास जो ये एंगल हो जाएगा, ये एंगल हमारे पास हो जाएगा बेटा कितना, ये हो जाएगा 90 माइनस थीटा, ये हो जाएगा 90 माइनस थीटा। अब इस जगह पर जो बना वो हमारे पास क्या निकला, I naught upon two cos square theta, ये हुआ। इसके बाद यहां से आ गए, अब ये हमारे पास दूसरे वाले पोलाइट के लिए ये हमारे पास क्या हो गया, ये हो गया इंसिडेंट, और अब जो इमरजेंट आएगा यहां से फाइनल वो क्या होगा, वो I is equal हो जाएगा आई नॉट बाई टू, और ये हो गया कॉस स्क्वायर थीटा, तो ये है, और यहां से क्या हो जाएगा कॉस 90 माइनस थीटा का स्क्वायर, तो ये हमारे पास हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा। यहाँ पर एक काम करो, फोर से मल्टीप्लाई कर लो और फोर से क्या कर लो, डिवाइड कर लो। ये हमारे पास क्या बना, ये बन गया हमारे पास साइन टू थीटा, तो क्या आ जाएगा I naught by eight sine square two theta, ये हमारे पास बात बन गई, आंसर आ गया फर्स्ट। ठीक है, केवल कैलकुलेशन है और ये डायग्राम अगर समझ में आ गया तो आप आराम से कर ले जाओगे। Next 37, when the polarized light of intensity I is incident on the polarizing sheet, then the intensity of the light does not get transmitted, does not get transmitted is। यहां पर आपको क्या निकालना है कि ये हमारे पास क्या आ जाएगा, आई नॉट बाई टू निकलता है तो कौन सा नहीं निकलेगा, ये हमारे पास I naught by two portion नहीं निकलेगा, तो मतलब आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा आई नॉट बाई टू। ठीक है, थर्ड आंसर करेक्ट। नेक्स्ट आ गए 38 पर, the majority charge carrier in the P type semiconductors are. P type में मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स क्या होते हैं, आपको सभी को मालूम है बेटा, होल्स होता है, सीधा टिक कर दिया, answer number third. Next question, solid having higher energy level partially filled with electrons are, सभी को मालूम बेटा क्या होते हैं, these are conductors. Next, क्वेश्चन नंबर 40 की बात करते हैं। In a semiconductors the concentration of electron is 8 into ten power fourteen and that of the hole is 5 into ten power 12। तो इसमें कंसंट्रेशन किसकी ज्यादा है, इलेक्ट्रॉन का ज्यादा है, तो क्या आएगा, ये हमारा एन टाइप हो जाएगा, सीधी सी बात है। नेक्स्ट देखो बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां पर the balance of the impurity atom that to be added in the germanium crystal to it make N type. N type कह रहा है, एन टाइप मतलब यहाँ पर क्या होना चाहिए, एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, मतलब पेंटावैलेंट हो। तो यहाँ पर ये क्या है, पेंटावैलेंट, पेंटावैलेंट है, तो पेंटावैलेंट हमारे पास क्या है, फिफ्थ वाला, तो यहाँ पर क्या आ गया, आंसर हो गया सेकंड। नेक्स्ट देखो बेटा 42, to obtain the P type semiconductor, P type semiconductor के लिए क्या होना चाहिए, पी टाइप के लिए हमें क्या होना चाहिए, ये हमें ट्राइवेलेंट मिलना चाहिए, ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी हम ऐड करते हैं पी टाइप के लिए, तो यहाँ पर ट्राइवेलेंट किसमें आ जाएगा, एल्यूमिनियम में आ जाएगा, ठीक है, आंसर हो जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट देखो 43, if when a semiconductor is heated its resistance, ये सभी को मालूम है, आप सब कुछ जानते हो कि जब सेमीकंडक्टर्स जो हम लोग हीटअप करते हैं तो उस समय उसका रेजिस्टेंस डिक्रीज होता है, रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, it will decrease, answer first. Next देखो 43 हो गया, 45, if N and NH represent the number of free electrons and holes respectively in semiconducting materials, then for N type, N type कब होगा, जब इलेक्ट्रॉन की कंसंट्रेशन होल की कंसंट्रेशन से बहुत ज्यादा होगी। तो यहां पर कौन सा आ गया option, option number second will correct, ठीक है बेटा, आ गया है। यहां पर which of the phenomenon is not common in sound and light, sound और लाइट में हमारे पास कौन सा कॉमन नहीं होता, पोलराइजेशन होता है, ठीक है, पोलराइजेशन केवल हमारा ट्रांसवर्स वेव में होता है, लॉन्गिट्यूडनल में नहीं होता, ठीक है। यहां पर नेक्स्ट देखिए 46, semiconductor material having fewer few electron than that of the germanium. यहां पर क्या है, यहां पर क्या है, मुक्त इलेक्ट्रॉन, अल्प मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं then that of the pure germanium atom. तो यहां पर क्या बनना चाहिए आपका, हमारे पास ये क्या होगा, एक ऐसा मटेरियल है, एक ऐसा मटेरियल है कि जिसमें फीवर इलेक्ट्रॉन है, जिसमें फीवर इलेक्ट्रॉन है with respect to the सिलिकॉन, प्योर जर्मेनियम से, तो इलेक्ट्रॉन कम हुए, इलेक्ट्रॉन कम हुए मतलब क्या आ गया, पी टाइप हो गया। इलेक्ट्रॉन कम हुआ मतलब क्या हो गया बेटा, पी टाइप हो गया। Answer first will be correct. Next देखो बेटा 47 में आ जाओ। In a semiconductor material the mobilities of electron and holes are mu E and mu H are respectively. Which of the following is true? Mu E greater than mu H होगा या mu E less than mu H होगा, यहाँ पर आप देख लो। तो यहाँ पर हमारे पास देखो कि क्या होना चाहिए, यहाँ पर म्यू ई का मान म्यू एस से ज्यादा होना चाहिए, म्यू ई का मान म्यू एस से ज्यादा होना चाहिए। ठीक है बेटा, क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन का मास कम होता है, मतलब मोबिलिटी क्या होगी, ज्यादा होगी। फर्स्ट आंसर आ गया। नेक्स्ट आ जाओ बेटा 48 में, in N type semiconductors the majority charge carrier, N type semiconductors, N type semiconductors में, एन टाइप semiconductors में मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स क्या होते हैं, ये होते हैं बेटा इलेक्ट्रॉन। मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। नेक्स्ट आ जाओ बेटा, if Ne and NH are the number of electrons and holes in a semiconductors heavily doped with phosphorus. Phosphorus कैसा है? फास्फोरस एक पेंटावैलेंट है, पेंटावैलेंट है तो हमारे पास क्या आ जाएगा, फास्फोरस कैसा है, फास्फोरस के साथ मिश्रित किया गया। फास्फोरस हमारे पास कैसा है, फास्फोरस हमारे पास पेंटावैलेंट, तो फास्फोरस जब बेटा पेंटावैलेंट है तो उस समय हमारे पास क्या आएगा, Ne का मान एनएस से ज्यादा होगा। Answer number first will be correct. Next देखो, in the forward segment arrangement of PN junction diode, N is connected to the positive terminal of the battery. No. P end is connected to the positive terminal of the battery. The direction of current is N into the P in. P end is connected to the negative terminal of the battery. तो आप सभी को बेटा मालूम है कि हमारे पास क्या होता है कि PN junction diode में कि पॉजिटिव एंड को हम लोग प्लस से कनेक्ट करते हैं और नेगेटिव एंड को एन से कनेक्ट करते हैं। तो हमारे पास आंसर क्या बनेगा, answer will be second, forward biasing के लिए। अगर ये रिवर्स बाइसिंग के लिए होता तो पॉजिटिव को एन एंड से कनेक्ट करते हैं, पॉजिटिव टर्मिनल को, ठीक है। अब आगे की बात, क्वेश्चन नंबर 51, 51 देखिए, which what is the current through an ideal PN junction shown in the figure. अब यहां पर देखो, यहां पर ये एक सर्किट दिया हुआ है, यहां पर जो टोटल वोल्टेज आया है ये और ये एक दूसरे का अपोज कर रहा, तो V हमारे पास क्या है, ये आ गया हमारे पास थ्री माइनस वन कितना आ गया टू, तो ये आ गया हमारे पास टू। अब रेजिस्टेंस कितना दिया है बेटा, रेजिस्टेंस दिया है हंड्रेड, तो I is equal to क्या होता है, V upon R होता है, कितना हो गया हंड्रेड, ठीक। अब यहाँ पर जीरो कर लो, यहाँ पर जीरो कर लो, तो कितना आ गया, twenty into ten raise power minus three ampere आया। तो twenty into ten raise power minus three ampere को हम लोग क्या लिख सकते हैं, ट्वेंटी मिली एम्पियर लिख सकते हैं। तो ये आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर ये आपका 51 बेटा कंप्लीट हुआ। हम लोग अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 52। क्वेश्चन नंबर 52 क्या है, what is the current in the circuit shown below. तो सबसे पहले इसमें हमें देखना है कि ये आपका बेटा फॉरवर्ड बायसिंग है या रिवर्स बायसिंग है। यहाँ पर देखो ये पॉजिटिव टर्मिनल, ये पी है, पी हमारा यहाँ पर क्या है, निगेटिव पोटेंशियल है, और इसके रिस्पेक्ट में ये निगेटिव पोटेंशियल पर है, मतलब ये क्या हो गया, रिवर्स बायसिंग हो गई। और जब ये बेटा रिवर्स बायसिंग हुई तो करंट का कोई फ्लो नहीं होगा, मींस यहाँ पर करंट क्या आ गई, जीरो, करंट क्या आ गई, जीरो। तो 52 का आंसर क्या आएगा, फर्स्ट आ जाएगा। 52 का आंसर क्या होगा, फर्स्ट आएगा। ठीक है बेटा, नेक्स्ट चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ, 53। 53 में देखिए the current through the ideal diode as shown in the figure. अब देखो ऐसे ही क्वेश्चन हमने यहां पर दिया, लेकिन अब यहां का जो पोटेंशियल है वो हमारे पास क्या है, ये फॉरवर्ड बायसिंग में है। किसमें बेटा, फॉरवर्ड बायसिंग में है। तो अब इसके बीच का जो पोटेंशियल डिफरेंस हुआ वो कितना हो गया, वो हो गया सिक्स माइनस थ्री, मतलब कितना आ गया बेटा, थ्री वोल्ट। और जो रेजिस्टेंस है आर वो कितना दिया है बेटा, 150 ओम। अब करंट क्या आ जाएगी, करंट आ जाएगी हमारे पास three upon one fifty. Three upon one fifty का मतलब क्या हो गया, ये हमारे पास जीरो पॉइंट जीरो टू एम्पियर। तो हमारे पास आंसर कौन सा होगा, सेकंड वाला आंसर सही हो जाएगा। तो देखो यहां पर हमने रिवर्स वाला भी आपको बता दिया और फॉरवर्ड वाला भी बता दिया, इसी टाइप का क्वेश्चन पूछा जाना है, तो वो बात आपको ध्यान रखनी है। Question number 54, the forward bias diode, हमारे पास इसमें जो फॉरवर्ड बायस है वो कौन सा है। देखो फॉरवर्ड बायस का मतलब क्या हुआ कि जो ये P है और ये N है, P N के रिस्पेक्ट में पॉजिटिव पर हो, तो यहां पर देखिए, यहां पर केवल और केवल आपको फर्स्ट वाला दिख रहा है, ये फॉरवर्ड बायसिंग के लिए है, बाकी सारे के सारे रिवर्स बायसिंग के लिए है, देख रहे हो। ठीक है, अब यहाँ पे दिख रहा है इधर प्लस, लेकिन ये बेटा काहे में है, ये N है, ये इधर देखो ये P है, P हमारा कहाँ पर लगा हुआ है, माइनस वन पर है। नेक्स्ट आ जाओ बेटा 55 पर। 55, which of the, which one of is forward biasing, इसमें आपको बताना है फॉरवर्ड बायसिंग कौन सा है। तो ये देखो P है, ये P है, ये N है, ये P हमारा पॉजिटिव से जुड़ा, मतलब फॉरवर्ड बायसिंग हमारे पास कौन सा हो गया, सेकंड वाला हो गया। मींस क्वेश्चन नंबर 55 का आंसर 2 होगा। नेक्स्ट आ जाओ बेटा 56 में, in the given circuit for an ideal diode the current through the battery.
बैटरी के थ्रू हमें करंट देखना है। तो पहले तो ये देखो फॉरवर्ड बायसिंग है या नहीं है, पहले तो हम लोग देखें फॉरवर्ड बायसिंग है कि नहीं, ये प्लस है ये माइनस है, तो ये फॉरवर्ड बायसिंग है। तो यहाँ पर वोल्टेज कितना हो गया 10 और रेजिस्टेंस कितना हो गया बेटा 10। तो करंट कितनी आ गई, करंट हमारे पास आ गई 1 एम्पियर। क्यों? क्योंकि I is equal to क्या हो गया, ये हमारे पास हो गया 10 अपॉन 5 प्लस 5, कितना आ गया 1 एम्पियर की करंट आ गई। Means this is answer number third of question 56। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर 57 की बात करते हैं। 57 अपने पास क्या कह रहा है, of the diode shown in the following diagram which one is reverse biasing. इस टाइप के बेटा क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं कि रिवर्स बायसिंग क्या है, फॉरवर्ड बायसिंग क्या है, ये सब इस तरीके के इसमें क्वेश्चन आते हैं। तो अब इसमें देखना है आपको कि कौन सा बेटा फॉरवर्ड बायसिंग है, कौन सा रिवर्स बायसिंग है। अब यहां पर क्या पूछ रहा है, रिवर्स बायसिंग पूछ रहा है। तो रिवर्स बायसिंग पूछने का मतलब क्या हुआ कि हमारे पास जो P वाला है वो निगेटिव पोटेंशियल पर हो, किसके रेस्पेक्ट में, N के रेस्पेक्ट में। तो यहां पर देखो, यहां पर ये जीरो है, यहां पर ये निगेटिव है, ये माइनस फाइव है, मतलब ये पॉजिटिव पर है। यहाँ पर हमारे पास क्या है, ये जीरो पर है, ये माइनस टेन पर है, ये भी हमारे पास फॉरवर्ड बायसिंग पर है, ये टेन पर है, ये फाइव पर है, ये भी फॉरवर्ड बायसिंग पर है। तो रिवर्स बायसिंग पर ये है, ये देखो प्लस फाइव पर है और ये जीरो पर है। तो आंसर क्या हो गया, थर्ड। क्वेश्चन नंबर 56 हो गया। अब हम लोग आते हैं बेटा क्वेश्चन नंबर 58 पर। 58 क्या कह रहा है, the following figure shows the logic gate input A and B and output is A. आपको ये बताना है ये आपका कौन सा लॉजिक सर्किट है। तो यहाँ पर देखो ये वन है, ये जीरो है, ये जीरो है, ये वन है, ये वन है, ये जीरो है, ये फिर जीरो है, ए वाला। अब यहाँ पर ये वाला जीरो है, ये फिर वन है, ये फिर जीरो है, और ये फिर वन है, ये फिर जीरो है, और ये फिर वन है। ये फिर क्या कह रहा है, ये वन कह रहा है आउटपुट का, ये वन कह रहा है, ये वन कह रहा है, ये जीरो कह रहा, ये वन कह रहा और ये वन कह रहा है। तो zero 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 into zero हमारे पास क्या आ जाएगा, ये आएगा एंड गेट आता तो जीरो और आउटपुट आ रहा वन, तो क्या बना ये नैंड गेट। ये जीरो इंटू वन मल्टीप्लाई करते हैं तो जीरो आता, आउटपुट क्या आ रहा वन, तो हमारे पास ये क्या रहेगा, this will be the NAND gate, answer number four. ठीक है बेटा, नेक्स्ट आ जाओ 59। 59 में कह रहा है current flowing in each of the circuit A and B respectively. A पर देखना है बेटा करंट कितनी है और बी वाले पर देखना है करंट कितनी है। तो यहां पर देखो पहले वाले में अगर हम बात करें इस वाले में, तो ये दोनों ही क्या है, फॉरवर्ड बायसिंग पर है। अब ये दोनों हमारे पास क्या आ जाएँगे, पैरेलल में आ जाएँगे। पैरेलल में आ गए तो दोनों का रेजिस्टेंस क्या होगा बेटा, टू ओम आ गया। अब करंट कितनी आएगी, करंट हमारे पास आ जाएगी I is equal to, I is equal to क्या आ जाएगा, एट अपॉन टू, मतलब कितना आ जाएगा, फोर एम्पियर की करंट आएगी। किसके लिए, आई ए के लिए, ठीक। अब आई बी की अगर हम बात करें बी वाले में, तो ये वाला तो बेटा रिवर्स बाइसिंग हो गया, ये क्या हो गया, रिवर्स बाइसिंग है, और ये वाला हमारा क्या है, फॉरवर्ड बाइसिंग है। तो यहाँ पर इसकी वजह से कोई भी करंट इसमें नहीं फ्लो होगी, हमारे पास ये पाथ में आएगा, और इस पाथ का रेजिस्टेंस क्या है, फोर है। तो नाउ करंट क्या हो गया बेटा, एट अपॉन फोर, मतलब कितना आ गया, टू एम्पियर। तो यहाँ पर क्या आ गया, four ampere and two ampere. Answer number third will be correct. तो ये आपका फिफ्टी नाइन नंबर हो गया। सेवेंटी, सेवेंटी में आ जाओ। ये कह रहा है in NPN transistor about ten raised power ten electrons are enters in emitter in two microsecond when it is connected to the battery, then what is IE? ठीक है, यहां पर n कितना है, n is equal to है बेटा ten raised power ten electron, electron. Q E बराबर क्या हो गया बेटा, N E के इक्वल हो गया, और I is equal to क्या होता है, N E upon T होता है। क्या होता है बेटा, N E upon T. N कितना है, N है बेटा हमारे पास टेन रेज पावर टेन, और ये कितना है one point six into ten raise power minus nineteen, और T कितना है, T है अपने पास बेटा two micro second, two into ten raise power minus six second. तो कितना आ गया, ये आ गया पॉइंट एट, क्या आ गया, पॉइंट एट। अब इसको सॉल्व करेंगे अपन लोग तो क्या आ जाएगा अपने पास, ये आ जाएगा माइक्रो एम्पियर में, ठीक है। पूरा सॉल्व कर लोगे तो ये हमारे पास आ जाएगा एट हंड्रेड माइक्रो एम्पियर। तो ये बेटा आपका क्वेश्चन सिक्सटी कंप्लीट हो गया। आगे आप देखिए, तो ये आपका बेटा DTS43 आपका कंप्लीट हुआ। उम्मीद है कि सबका बहुत अच्छा गया होगा पेपर। इसके बाद भी आप जो फिजिक्स में इको है वो आप जरूर करें, और जो आपको 2013 से लेकर के अभी तक के जितने पेपर हैं उनको आप बढ़िया से लगाइए, खूब प्रैक्टिस करिए, फार्मूले बार बार पढ़िए, ठीक है। और यहाँ से जो आपको गाइडलाइन दी जाए, बॉस जो गाइडलाइन दें आपको, उसको आप जरूर से जरूर फॉलो करो, क्योंकि समझ लो कि अगर उन सब चीजों को आपने कर लिया तो सफलता आपको निश्चित मिल रही है, हंड्रेड परसेंट मिल रही है। आपकी जो गुरुनीति है उसको आप करिए, ठीक है। और फिजिक्स इको के सारे पेपर एक बार लगाइए, पूरी पूरा फिर एक बार सारी चीजें कर लीजिए। ओके बेटा, wish you all the best. Okay.